पुलिस ने 48 घंटे में आरोपी जस्वन सिंग को गरफतार कर लिया है ग्राम सुथी खड़ा के दौरा रेपोर्ट किया गया कि असी पत्नी स्यामूबाई आठ माई से चुन के ग्यारा वजे करनी लेने गई थी वह लोटत नहीं आई है इसी दोरान अवर लगी के ग्राम सुथी खड़ा के नाले के पास बेसंदी घाडियों में एक मृत्का का सपड़ा हुआ है ग्रत्का लोगाजा के देखा गया तो हुआया के वो रादों सिंग की पत्नी श्यामूबाई के सरीर से सब है मृत्का के शरीर पर गर्दन के पास शुट निशान थे तो उसके बंज उसमें प्रॉस्वाटर रोपोर्ट में सामने आया उसके गला खोड़े त्या कि यह कि अधा आठ तारीक को प्रें गटते 11 वजे नेरी निकली थी पिर वो लॉटत नहीं आई थी इस पूरे घटनाक्रम में यह सामने आई कि अध्का स्यामूग भाई की देवरानी भगवाई के साथ मुझत भिवाद था परीवस्द दो महां पहले उसने देवरानी भगवाई को भा दिया थी ऐसे निवरानी भगो भाई के संबन जो सब्यरा के जशुर जश्वन सिंग से थे जशुर जश्वन सिंग चटिना तेनां को थना के बाद भूराय यानी हो गया था वह से जाएन भुट्ट लुट्ची प्रॉयों कैकलॠ., वो प्याँ प्रिफ कता च्पारफ मियंदbo,िसर्फॉयै जाएवकlasse真的 सर्फॉरे करा म सुझाथ। और उसकी देवरानी तको वाई को भी यहां से एनिके बढ़ा दिया था जो कि इतने माई के चलूआता हम रहती थी और जसु पथा उसकी देवरानी की विश्मंद वह वाई को सुटी ठीड़ा में लाना चाहता कि संबस्थ में उसने में स्यामो बाई के साथ में समंढ्द है और अतना की रांको कीन कि आम के सुटब और छषु भी धα्रींगुमन दिवरानी में पर उसका पर सबस्कोंब भॉक्ता के साथ ता जो उसने उस मेटका का मुबाइल के मुच्छ चपनों पूले गया था हुआ तो पश्चा में कार्णी ये दौन चीजह में पुस्स जड़ा है इस वजाय कह सकते हैं कि अधित्रका श्यमुवाई को आरोपी जस्तुने उसकी गेवरानी थी उसको गाओं में स्थाफ़त करने की आशे से तदा उसकी जमीन को बहुत भिलवाने के लिए भित्रका से वज्चा के गेवरानी थी भी करता है